जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका स्वागत है। हर तीन साल में आने वाला अधिक मास 18 जुलाई 2023 से शुरू हो चुका है, जो कि 16 अगस्त तक चलेगा। ये महीना भगवान विष्णु का प्रिय महीना कहलाता है। इस महीने में मांगलिक कार्य वर्जित है, लेकिन पूजा पाठ और भक्ति के नज़रिए से अगर देखा जाए तो अधिक मास बहुत ही पवित्र माना गया है। इसे मल मास और पुरुषोत्तम मास भी कहते हैं। मान्यता है कि जो अधिक मास में विष्णु जी की भक्ति करता है उसे जीते जी कभी धन की कमी नहीं होती है, मृत्यु के बाद उसे स्वर्ग लोक में स्थान मिलता है। तो चलिए जानते हैं कि अधिक मास की कथा, जिसे सुनने मात्र से ही सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। कहते हैं कि दैत्यराज हिरण्यकश्यप ने अमर होने के लिए तप किया था। ब्रह्मा जी प्रकट होकर के वरदान मांगने के लिए कहते हैं तो वो कहता है कि आपके बनाए किसी भी प्राणी से मेरी मृत्यु ना हो, ना मनुष्य से, ना पशु से, ना दैत्य से, ना ही देवताओं से। ना मैं भीतर मरूं, ना ही कोई मुझे बाहर मार सके, ना ही कोई मुझे दिन में मार सके, ना ही रात में, ना ही आपके बनाए हुए बारह महीनों में मुझे कोई मार सके, ना अस्त्र से मैं मरूं, ना ही शस्त्र से, ना पृथ्वी पर, ना आकाश में। युद्ध में कोई भी मेरा सामना ना कर सके। आपके बनाए हुए समस्त प्राणियों का मैं एक क्षत्र सम्राट हूँ। तब ब्रह्मा जी ने उसको ये वरदान देते हुए कहा था, तथास्तु। फिर जब हिरण्यकश्यप के अत्याचार बढ़ गए और उसने कहा कि विष्णु का कोई भक्त धरती पर नहीं रहना चाहिए, तब श्री हरि की माया से उसका पुत्र प्रहलाद ही भक्त हुआ और उनकी जान बचाने के लिए प्रभु ने सबसे पहले बारह महीनों को तेरह महीनों में बदल करके अधिक मास बनाया। इसके बाद उन्होंने नरसिंह अवतार लेकर के शाम के समय देहरी पर अपने नाखूनों से उसका वध कर दिया। इसके बाद क्योंकि हर चंद्रमास के हर महीने के लिए एक देवता निर्धारित होते हैं, परंतु इस अधिक मास का अधिपति बनने के लिए कोई भी देवता तैयार नहीं हुआ। ऐसे में ऋषि मुनियों ने भगवान विष्णु से आग्रह किया कि वो ही इस महीने का भार अपने ऊपर लें और इसे भी पवित्र बनाएं। तब भगवान विष्णु ने इस आग्रह को स्वीकार कर लिया और इस तरह मलमास के साथ यह पुरुषोत्तम मास भी बन गया। ऐसी भी मान्यता है कि स्वामीहीन होने के कारण में अधिक मास को मलमास कहने से बड़ी निंदा महसूस होने लगी। इस बात से दुखी होकर के मलमास श्री हरि विष्णु के पास गया और उनको अपनी व्यथा सुनाई। तब श्री हरि विष्णु से लेकर के गोकुल पहुंचे। गोकुल में भगवान श्री कृष्ण ने मलमास की व्यथा जान करके उसे वरदान दिया कि अब से मैं तुम्हारा स्वामी हूँ, इससे मेरे सभी दिव्य गुण तुम में समाविष्ट हो जाएंगे। मैं पुरुषोत्तम के नाम से विख्यात हूँ और अब मैं तुम्हें अपना यही नाम दे रहा हूँ। आज से तुम मलमास के बजाय पुरुषोत्तम मास के नाम से जाने जाओगे। इसलिए प्रति तीसरे वर्ष में तुम्हारे आगमन पर जो भी व्यक्ति श्रद्धा भाव के साथ में कुछ अच्छे कार्य करेगा तो उसे कई गुना पुण्य फल मिलेगा। इस प्रकार भगवान ने अनुपयोगी हो चुके अधिक मास को धर्म और कर्म के लिए उपयोगी बना दिया। इसलिए इस दुर्लभ पुरुषोत्तम मास में स्नान, पूजन, अनुष्ठान एवं दान करने वालों को कई तरीके के पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस करके ये जो महीना है वो अति उत्तम और सर्वोत्तम हो जाता है। अब जान लेते हैं कि अधिक मास में किन चीज़ों को करना चाहिए और किन चीज़ों को नहीं करना चाहिए।
अधिक मास में कुछ ऐसे काम भी हैं जिनको करने से आप पाप के भागीदार बन सकते हैं, तो आपके लिए ये भी जानना बेहद ही ज़रूरी है। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इस महीने में क्या करना चाहिए। ये महीना धर्म और कर्म के लिए बहुत ही उपयोगी महीना है। अधिक मास के अधिपति देवता भगवान विष्णु हैं। जैसा कि आपको बताया कि इस माह की कथा भगवान विष्णु के अवतार नरसिंह भगवान और श्री कृष्ण से जुड़ी हुई है, इसीलिए इसे पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है। इस महीने में बताए गए दोनों भगवान की पूजा करनी चाहिए। पुरुषोत्तम भगवान का षोडश उपचार पूजन जरूर से करना चाहिए। इस महीने में श्रीमद् भगवत गीता में पुरुषोत्तम मास का महामात्य पाठ और श्री राम का कथा वाचन, विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र पाठ का वाचन और गीता के पुरुषोत्तम नाम के चौदहवें अध्याय का नृत्य अर्थ सहित पाठ करना चाहिए। ये सब अगर आप नहीं कर सकते तो भगवान का जो मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करना चाहिए। इस महीने में जप और तप के अलावा व्रत का भी महत्व है। पूरे महीने में एक समय ही भोजन करना चाहिए, जो कि आध्यात्मिक और सेहत की दृष्टि से उत्तम होता है। भोजन में गेहूं, चावल, जौ, मूंग, तिल, बथुआ, मटर, चौलाई, ककड़ी, केला, आंवला, दूध, दही, घी, आम, हर्रे, पीपल, जीरा, सौंठ, सेंधा नमक, इमली, पान सुपारी, कटहल, शहतूत, मेथी, ये सब खाने का विधान बताया गया है। इस महीने में भगवान के दीपदान और ध्वजा दान की भी बहुत महिमा है। इस महीने में दान दक्षिणा का कार्य भी पुण्य फल प्राप्त करता है। पुरुषोत्तम मास में स्नान, पूजन, अनुष्ठान और दान करने से विशेष फल प्राप्त होते हैं और हर तरीके के जो कष्ट हैं, जो समस्याएं हैं, वो दूर होती चली जाती हैं। इस महीने में विशेष करके रोग निवृत्ति के अनुष्ठान करने चाहिए। ऋण चुकाने का कार्य या फिर शल्य क्रिया, संतान के जन्म संबंधी कार्य या फिर सूरज जलवा, इस तरीके के जो कार्य हैं वो आप कर सकते हैं। साथ ही गर्भदान, पुंसवन, सीमांत जैसे संस्कार भी किए जा सकते हैं। इस महीने में यात्रा करना, साझेदारी के कार्य करना या फिर मुकदमा लगाना, बीज बोना, वृक्ष लगाना, दान देना या फिर सार्वजनिक हित के कार्य जैसे कि सेवा कार्य करने में भी किसी भी प्रकार का दोष नहीं बताया गया। ये सारे काम आप इस महीने में कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी जानना बेहद ही ज़रूरी है कि अधिक मास यानी कि पुरुषोत्तम मास में कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। इस पुरुषोत्तम मास में किसी भी प्रकार का व्यवसन नहीं करें और मांसाहार से दूर रहें। मांस, शहद, चावल का मांड, उड़द, राई, मसूर, मूली, प्याज, लहसुन, बासी अन्न या फिर नशीले पदार्थ, इन सब चीज़ों का परहेज करना चाहिए। इन सभी चीज़ों को इस महीने में खाने से बचना चाहिए। इस महीने में विवाह, नामकरण, अष्टकादि, श्राद्ध, तिलक, मुंडन, यज्ञोपवीत, कर्ण छेदन, गृह प्रवेश, देव प्रतिष्ठा, संन्यास या फिर शिक्षा दीक्षा लेना, यज्ञ, इस तरीके के कोई भी शुभ कर्मों या फिर मांगलिक कार्यों का भी निषेध है। मतलब कि ये सारे कार्य अधिक मास यानी कि पुरुषोत्तम मास में नहीं किए जाते हैं। इस महीने में वस्त्र, आभूषण, घर, दुकान, वाहन, इन सब की भी खरीदारी नहीं की जाती है, परंतु बीच में कोई शुभ मुहूर्त हो तो ज्योतिष की सलाह पर आभूषण की खरीदारी ज़रूर से की जा सकती है। आप शब्द, ग्रह कलेश, क्रोध, असत्य भाषण और समागम इस तरीके के कार्य भी नहीं करने चाहिए। कुआं, बोरिंग, तालाब का खनन, ये सभी कार्य भी नहीं करने चाहिए। अगर आपको ये सारे कार्य करने ही हैं तो इसको एक महीने के लिए आपको टाल देना चाहिए और अगले महीने से ही इन सारे शुभ कार्यों की शुरुआत करनी चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।